हेलो फ्रेंज कैसे हैं अब अभी तक फ्रेंज में आपको साथ दिन के साब से साथ सर मतांब बताने वाली थी तो अभी तक छे में बता चुकी ही हूँ और आज रही साथ बता साथ przedstaw बनाया और लास्ट राज हम ड्राइफूट्स की ब्रेसिंग यूज़ करके यह अला सलाद बनाने वाले हैं यह आपके हाट को बहुत है रखेगा तो आपको आरू बताने वाला है कि क्या-क्या यूज़ करें यह क्या है बटा एपल, ठीरा, अम्मु गाजर, ब्रॉकली, निम ब्रॉकली, नमस, और चिली फ्लेक्स हम चुरू करते हैं इसको बनाना तो इसके लिए एक एपल काटके रखा है एक खीरा है दो गाजर और यह ब्रॉकली है गाजर और ब्रॉकली को हमने ब्लांच कर लिया है ब्लांच करना मतलब आप गरम पानी में एक बार इनको डाल के निकाल लीजी जिससे कि यह थोड़े से सॉफ्ट हो जाने काल यह निम्बू है यह अखरोड को हमने तेल में थोड़ा सा फ्राइ कर लिया है मैंने इसमें घानी का तिल का तेल यूज किया है आप जो भी तेल यूज करते हों ले सकते हैं यह स्ट्रॉबेरिये डेकोरेशन के का लांग बुरे और यह तेल का तेले ड्रेसिंग करें कि आज़र इसमें हमें लो यह अख्रोटे इसका हम दरदरा कर लेंगे आरुक करो बिटा यह पांचे अख्रोट थे इसको फ्राइए करके रखा था इसका हम दरदरा कर लेंगे अख्रोट हमारे अज़ा शेल बामाने तुके हैं यह अख्रोट हमारे दरदरे हो चुके हैं। इसको हम इसके उपद छिड़क देंगे अब हम इसमें डालेंगे आधा निम्बू अब आरो इसमें अपन करेंगे वाइल मिक्स और डालने से सलाव में अच्छी से शाइनिंग आ जाती है जो बहुत अच्छी लगती है अब मिसको अच्छे से इसमें डालेंगे नमक स्वाधान साल नमक चीली फ्लेक्स ऑप्शनल है आप चाहे तो यूज करें या ना करें अब हम इसको अच्छे से हिलाएंगे अपन दोनों मिलके लाएंगे ना नीचे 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 है ना अच्छे से लाएंगे थोड़ी सी में हल्प कर दो फिर आप कर रहेंगे फिर आरो में सजाएगा हृए जाए अब हम इसमें डेकोरेशन के लिए करेंगी पाले करें मों स्थाँबेरी अलगा बेटा आप सुपी एक यहां पर और एक यहां अब इसमें काले अंगुर भी रख दो बेटा इसके पास में एक शुपा रहा हूं ताकि जैसे ही कोई खाए तो उनको लगे मीठ आरे वाँ सिक्रेट अच्छा ठीक यह चुपा दो इसके बाद हम डालेंगे काले अंगुर करें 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 के लिए आप इसे बनाएं खाएं और मुझे बताएं कि कैसा लगा अच्छा लगे तो मुझे लाइक करें शेयर करें सब्स्राइब करें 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 करें